कि देवियों सज्वन नमस्कार मैं जेश एश्टोवासू का फॉंटर अभिनास कुमार आप सब दर्सों को गत्त हे दिल से स्वालत करता हूं यदि आप हमारे चैनल में नए हैं जो किर्पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवस्करें साथ में लाइक और सेर करना कदाबित न और देखें कि ग्रहों के स्थिति कि कुंडली में ये गरह के स्थिति ऐसी क्या है जो इने इतने उच्छ मकाम पर ले गया है या इनको बुलंदियों को छूने में असानी हो रही है तो हम लोग इसी दर्मियान आपको कुछ वैदिक जोतिस के बारे में भी बताएंगे उसक नच्छतर नारी के दोारा हम लोग कुंडली की इसकी इस्ट्रेशन करेंगे साथ में इनके जन से लेकर है इनकी एजुकेशन और सबसे परिची इनकी पूफेशन और साथ साथ इनकी वैवाही जीवन के बारे में भी चर्चा करेंगे हैं हमें आसा है कि यह वीडियो आपको अच्छी लगेगी यदि आप इसे अंत्र तक देखते हैं तो कभी आपको समझ में आप आएगी कि अईसी क्या चीज है इनकी कुंडलियां में जो इन्हें इतनी उचाई तक ले जाने में सक्षम है जै माता दी दोस्तों मैं जी एस एस्ट्रो वासू का फाउंडर अभिनास कुमार आप सभी प्यारे एवं समझदार स्रोताओं का फिर से एक वार अपने चैनल में अभिनंदन करता हूँ यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए आपको स्कीन पर दिख रही होगी इस कुंडली में देखिए कि यह आपकी व्रिष्चिक लगन की कुंडली है क्या है कि हमारे जो लगन में आठ नमबर लिखा हुआ यह व्रिष्चिक रासी का लाती है जिसके स्वामी हो जो होते हो मंगल होते हैं तो हम देख सकते हैं कि हमारे लगन में ही सनी महराज बैठे हुए हैं अर्था तो वो उस वैक्ती को इस्तीरता परदान कर रहे हैं। इस सनी महाराज जहां भी बैठते हैं, उस चीज में वो इस्थिर्ता लाते हैं, यदि जो कोई भी काम को ठान ले, तो उसको वो करके रहते हैं, साथ में जो इनके लगने से देखिए, वो जश्ट सत्तम घर में बैठे हुए हैं, अर्था दो नम्मर की जो रासी है, जो प्रिसव रासी का लाती है, वहां बैठे हुए हैं, मनलब मंगल जो इक लगने से वो अपने लगन को देख रहे हैं, मनलब ऐसे जातक बहुत ही साथी होंगे, ऐसे जातक बहुत ही प्रसस्मिक होंगे, बहुत महनत करने वाले होंगे आपको, तो उसी परकार अब हम देखते हैं, दूसरे घर, दूसरा घर में देखिए, नो नम्मर लिखा हुआ, अर्थात ये धनु रासी होगे, जिसके स्व मामी कौन होगे, गुरु होगे, और आप देख सहते हैं कि गुरु जाके दसमिया स्थान में बैठे होगे हैं, दूसरा घर क्या होता है, हमारे परिवार का होता है, हमारे कुटुम का होता है, हमारे संचित धन का होता है, हमारे संचित बिद्या का होता है, साथ में कौन बै बाठे हुए हैं क्योंकि चंद्रमा क्या भागेश भी है लब भाग भी इनका साथ देता है साथ में जो गुरू की डिष्ट्री आप देखिएगा अपनी पंचम डिष्ट्री से वो अपने घर दूसरे घर को भी देख रहे हैं अर्थात इनकी जो कुटुम जो परिवार है वो सब एक साथ रहेंगे क्या कि सुवगर के स्वामी हो गये गुरू साथ में सुवगर भी बैठे हुए हैं आपको जो चंद्रमा है असाथ में ये भागेश भी है तो हम इसे देख सकते हैं कि इनके कुटुम इनके परिवार पिता दादा से जो प्राप्त किया वद्धन भी है मिलेगा इने साथ में आपको संचित ग्यान भी है जो भी इनको सिखाया गया बिज्नेस के सिलसले में बच्पन से यह सीखते आये हैं वो संचित ग्यान का भंडार इसके अंतर रहेगा अब चलिए हम लोग बात करते हैं दोस्तों चोथे गर जो हमारे मात तुर्थ का घर होता है जो हमारे जन्म अस्थान का हमारी माता का घर होता है वो एक ग्यारा नम्मर हो गया महला कुम्ब रासी जिसके स्वामित सनी होते हैं जो फुद लगन में बैठे हुए है और साथ में इस रासी को इस घर को हमारे गुरू भी देख रहे है तो इनका जो मातित प्रेम रहेगा बहुत ज्यादा रहेगा वो अपनी मा से बहुत ज् प्यार करते हैं हम लोग अचली सर्चा करना चाहरा है इनके जो ब्यवसाय है कि लगक कैसा रहेगा बच्पन से कैसा रहा था जब वह की साल के हुए 22 साल के वह युवा हुए तो उससे में इनका बैवसाय इनका फ्रोफेशन्स इनका एजूकेशन्स कैसा था ये सारे चीज आप पॉजिशन को देख लेते हैं तो हम यहां देख रहे हैं कि प्रकार यह जहां बैठे हुए वहां से वह अपने सुल्वता हमेशा देते रहेंगे इनके साथ देखेंगे बुढ और शुक्र की यूति भी बन रहे हैं, साथ में कितू भी है, बुढ शुक्र क्या हो गए, आपको शुवगड़ा हो गए, उसी परकार यदि आप इनके वैवसाय का गहर, इनके बीजनस का गहर, इनकी बैवाहिक जीवन का गहर, इनकी पाटर का गहर देखेंगे दोस्तों, तो ये आपको विशवरासी होगे, दो नमर साथ मांगर दिखा रहा है, जिनके स्वामी सुक्र होते हैं, जो सुड़ी के साथ छटे स्थान पर बैठे हुए, उनके घार में मंगल बैठे हुए है, सुक्र मंगल की थोरी से यूति थ्वासा खरा ज्यादा प्रोफेशन्स में उचायों पर पहुंचते जाता है, उनकी बैवाहिक जीवन, उनके परिवारिक जीवन उतना ही जीवन कम होते जाता है, जेस्ट एक दुसरे के उल्टे होते हैं, यदि आपकी बैवाहिक जीवन अच्छी रहेगी, तो आपकी बैवाहिक जीव इसमें सारे गरह के बारे में दिया हुआ है कि सूरिये चंद्रमा मंगल बुद्ध गुरू शुक्र सनी राहू के तू क्या बता रहे हैं सबसे पहले हम लोग इनका स्टार्टिंग करते हैं जीवन से इनका जन्म 19 अप्रिल 1957 को हुआ है जन्म का समय है साम को साथ बच के तिरपन मिनट और जन्म का अस्थान वो बिदेश में पैदा हुए थे उनके अनुसार जो इनका पहला महादसा केतू का आया था जो हाटले आपको सोलह महने का था जिसम में वो हलके ज़ोला माने था शर्म और सेंगर केतू क्या बता एं, उसमें हम लोग क्या देखें हेल्थ देखते हैं अच्छा है, हेल्थ इनका खराब नहीं है, कहाएं कि जो गरह बता रहे हैं, ठीक, एक, छे, आठ वारा बता रहे हैं, लेकिन साथ में देखिए उसमें पांच, नो, ग्यारा भी आ रहे हैं, हल्का फुल्का बिमारी रहेगा, तवाई खाएंगे, ठीक हो जाएंगे, उनका न सुक्र की महादसा children, जो 20 साल की होती जो 1978 में जाकि इनकी सुक्र की महादसा खतम होगे, और इसी दरमयान वो अपने जो education से जाए primary education होगे, जाए secondary education होगे, वो complete करते हैं, कि उस दिजजेमें की जब भी सुक्र की महादसा खतम होगे, एकिस साल की यह हो जाएंगे, तो सुक्र एजुकेशन्स और हेल्फ पर प्रस्म देखते हैं कैसा है यदि हम लोग देखें तो जो उसका ग्रह है जो सुक्र है छे, साथ, आठ बारा है हेल्थ जो ठीक बता रहा है लेकिन एजुकेशन्स में बता रहा है बहुत खराब है छे, आठ बारा है एजुकेशन्स म खराब है एक छे आठ वारा है मतलब हैल्थिंगा खराब रहेगा लेकिन साथ में दोस्तों देखेंगे तो 5 9 11 11 है वही कहूंगा हलका फुलका बीमारी होगा बुखार लगेंगे भींगेंगे नहाएंगे शर्दी होगी खासी होगी हलका फुलका चोट चपेट भी लग सकता है इनको लेकि मेडिसीन से मरहम पट्टी सोट ठीक हो जाए और ऐसा कोई भी सीरियस बीमारी उनको नहीं हो और हमने उसके सवलोट को देखते हैं तो यह क्या बता रहे हैं छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा है तो ठीक ठाक है लिग एजुकेशन में छे, आट, बार अफीर आ रहे है और नो ग्यारा है मतलब अवरॉल इनका हमें लगता है कि इनका एजुकेशन जो है चाहे प् इनकी मतलब मीडियम होगे हम ना तो कहेंगे बहुत बिर्लियंट हो रहे होंगे यह अपने टेंथ में ट्वेल्थ में या पहले दूसे चोथे क्लास में ना ही बहुत डल रहे होगे बीच में जैस्ट पासिंग मार्क, 50-60 पर्चेंग मार्स इनके आए होंगे काई कि उनके और साथ साथ हमें सारे गरफ को भी देखना है काई कि दसा तो बीच साल की है उसमें फिर अंतरा चलेगी सबसे पहले सुक्र में सुक्र चलती पिर सुक्र में सुरी आएंगे सुक्र में पिर चिन्रमा आएंगे फिर मंगल आएंगे रहू आएंगे गुरू आ बुद्ध आएंगे पिर केतू वाइंगे तो आप देखेंगे सारी कुंडिली में एक बारा टेके सारे ग्रम में शूरिये में मुझाय का देखाते हैं नशुद्ध के आठ बारा प्रेट इंडुनाइं में देखें नचयत्र में शूर्ण Colossus जब भी पंतरा आएगी राव को देखिए 6-8-12 आ रहे हैं पिछ 6-8-12 आ रहे हैं उसी तरह आप गुरू को भी देखिए गरह ठीक बता रहा है नच्छतर में 6 बता रहा है और आपको सब लोट में देखिए 6-8-12 उसी परकार सनी भी है उसी परकार बुद्ध भी है लेकिन स गडैसरा है उस्सता है वाल से इए म मोहते आप देखिए अथा डोस्तों कि इनके ग्रागे कंबिनेशन ब्हुत बढ़ियां हैं 9-11 पांच-11 आप देखिए मैक्सिमं में बेखिए 5-11 नौं ग्रा बता रही हैं छन्रमा में Дेखिए 5-11 चार ग्रा बता रहे हैं, आपको मंगल में देखिए पांच आ रहे हैं, आपको बुद्ध में देखिएगा तो आप देखिए और 9-11 सवलोड में, उसी पर का गुरू में, मैं लोग एजुकेशन ठीक ठग रहेगी, मैं लोग बहुत बढ़ियां भी नहीं, बहुत खराब भी नहीं, 50-50 हम लोग देखते हैं, जब जिसोरी का इंक देशा खत्म होती है, आप सुरी की जब जिसे दसा खत्म हुई, ऑप सुरी की दस अगे, संसे या बीजनस करते हैं जितना धन उतना को बीजनस करेंगे उसका नच्छतर क्या बता रहा देखिए का दोस्त एक दो तीन पांच छे साथ नौ दस ग्यारा बारह मतलब एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस एक ही घर खाले इनवाल्व नहीं बैंकि सारे के सारे पहले बहुत खराब होगा पिर एक अच्छा होजागा फिर खराब होगा फिर एक वे कच्छा होजागा इसे आट बारए का मिनिसनस में आ रहे प्लस पांच आट बारह भी आ रहे लिए साथ में 10 से 11 वी आपको आ रहे दस ए ग्यारा वीट कर देता है उसी परकाश के सब ल मतलब पहले वो कुछ इन्वेस्ट करेंगा, फिर उसमें से प्रॉफिट एक बग बोज़ा ता प्रॉफिट मिल जाए, एक बार ऐसा लगए है कि ये मेरा बिजनेस दुगने वाला, लेकिन अंतंत आते हैं तो ये बिजनेस आको डवल प्रॉफिट कर देगा, उसी परकार ये सारे घर है खाले 14 घर छोड़के, मतलब ये भी है, पहले डाउन, पर एक बेक बहुत हाई, अब चन्दरवा देखते है, चन्दरवा में गगरा क्या बता रहे हैं, दो बता रहे हैं, उसके नच्छत क्या बता रहे हैं, एक दो तीन, पांच छे साथ, आठ नो तस, एक यार उसी परकार दिये मंगल देखिए प्रोफेशन्स के लिए बीजनस के लिए कैसा है एक दो छे साथ ठीक है फिर नच्छत एक दो छे साथ छे मिल गया कोई बात ने उतना परिशाने नहीं करेगे क्या कि सातवा घर भी हम लोग बीजनस से देखते हैं अच्छा है अब जैसे द परकार हम लोग देखते हैं कोई भी फुड़ा गर नहीं छे है एक बुरा गर जो ज्यादा बुराई नहीं करता है काई को ग्रह और नच्छत्रम है लेकि सब लॉड में कोई भी छे आठ बार आ जाते था हम मान सकते थे यह फिप्टी-फिप्टी का का मिनेशन्स हो जाता ह यह देखिए का तीन-पांच-दस आरा नो दसमा गार हमारे कर्म का घर होता है दसमा आगर मों नेम फेम श्च्टस अगर होता है यह इन्हांस कर देता है उस सात्वे शार्व कि उसको बढ़ा देता है उसी परकार हम लोग देखिए बुध को देखते हैं बुध गर क्या ब पलट जाता है कि 6-7-8-12, 6-8-12 पूरा-पूरा मिल गया, साथ में उगरा का छठा जो है, वो भी इनके साथ बुड़े घर के साथ मिल जाता है, वो ग्यारा का साथ छोड़ देता है, यहां पूरा हो गया, लेकिन फिर सब लोट में अब जाईए, छे नो ग्यारा आ रहा है, ग्यारा फीर आ गया है, मतलब हम लॉशत टो हो गगा, लेकिन एंत में जाके हूँ हमारा लॉस रेकावर हो जाएगा, हम प्रोफिट ने कमा सकते हैं, हमानते हैं,פרगिन नहीं हो गख, कि 11-1 घर में नीचे आ गगया, सब लौड में आ गगया, यह 1-1 घर में हमारा नहीं र तो हम लोग गुरू को देखते हैं, गुरू देखिएगा आदि आप और वरल सारे गरह को देखिएगा, तो आपको सबसे नम्मर वन ग्रह आपको गुरू मिलेगा, for the professions के लिए, for the business के लिए, गुरू के आद तीन, पंच, दस इनका जो है, गरह पता रहा है, दसमा घर बहु सबसे नम्मर देखिएगा, शुक्र भी वहीं बताते हैं कि कभी अप में होगे, कभी डाउन होगा, कभी अप होगा, कभी डाउन होगा, क्या 6, 8, 12 सारे गरह इसमें भी आ रहे हैं, और 10-11 भी देखिएगा, आपको आ रहे हैं, उसी परकर सनी भी है, सनी थोरा सा, खराब ह कायगीज का सब्लोड में देखिए का 6-8 बारा आपको पूरे पूरे कमनिशन सारे साथ में उनको नच्छतर का भी हेल्प मिल जा रहा है छे जो नच्छतर में छे नो गया रहा है वह सनी इधर आपको 6-8 बारा चाथ मिल जाके और खराबी करते हैं मैं लगा सनी यहाँ पर प चाथ से नहीं मिल पारे का गड़ा में जो रहों के 6-8 बारा आ रहे हैं मिलने पार रहे हैं दोनों में मतलब करनेक्सन नहीं बन पारा का जो नच्छतर में कोई भी बुड़े घर नहीं है 3-5-10 आपको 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 देकि जो पांचवां घर है अब दोस्तों ये 5-8 बार मिलकर यह हमारे पिग लॉस अभी इंडिकरता है मो ब्रैंग्क कर फ़को को भी हो जाते हैं कभी-कभी यतना ज्यादा लॉश इनको आजाता है कि कहने के बात में तो राहों की दसा में यह समाहाम नहों सकते हैं कि जिए जिए जो द्म फो कि एस À चल रही हो और किसी परकार उस पिरिएड में इनको हो सकता है कि बहुत ज़्यदा प्रोलम इनको आजाए अब लोन पर लोन लेते जाएए लिए लिए चुकाने पाईएगा ये पूछंस आ सकते हैं उसी बगार केतु है तो हम लोग चर्चा कर रहे हैं दोस्तों ये हम लोग जो कुंडली है वो मुकेश अमानी जी को हमारा देश ही नहीं पूरा वर्ल्ड इन्हीं जानता है और अभी जश्ट इनका राहो की दसा खतम हो ये दोस्तों आप इस बीच दे सकते हैं कि ये बहुत सारे कंपनी को एक्वाइर किये हुए है एक जीओ भी लॉंच किये हुए है तो बहुत सारा पैसा इस अपने भाई के जो डूपतीवी कंपनी को बचाने का परियास कर रहे हैं उसके वज में भी वो दो-तिन कंपनी को उनके भाई के जो लोन्स है जो डेप्त है उनको दिया गया है अभी कुछ-कुछ आपको FMJC भी कंपनी एक्वाइर किये हुए है तो इस सारे कहां सब पैसे अपना इंवेश्ट कर रहे है लेकिन इनकी देखिये उसके बाद गुरु की दसाय स्टार्ट हो गई है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। उसमें गुरु की दसाय स्टार्ट हो गई है अब गुरु देखिए इनका सुरू से उपर से ग्रहसे 10 नचतर में 10 और सबलोड में 10 11 लेकिन बहुत अच्छे है लेकिन बुड़े घर खाले 6,8,12 सबलोड में हो गया छठा घर आपको नचतर में हो गया और ग्रह में कुछ भी नहीं है यदि हम लोग इसका वेटेज नाप भेंगे यदि हम लोग इसका mathematical calculations करेंगे तो हमारे अच्छे के परिणाम ज्यादा निकलते इनकम्पीजन बुड़े के काईगी 6,8,12 गर एधि किसी भी घर में, किसी भी क्रहम में है साथ मेंने दस ग्या रहा है तो वो क्या करता है उसको पीट कर देता है यदि खाले ग्यारा रहता है तो हम यहाँ कहते है कि 6,8,12 हमें हरा देगा जब इसकी जो गुरू की जो दसा इनकी लिए है इनके जीवन में देखिए है कि बहुत ज्यादा चेंज ला देंगे ये मतलब इनवर्स लेवल पर ये अपने सिताड़े को चमकाएंगे अपने नाम को रोसन करेंगे और हो सकता हमारे देश का भी रोसन करेंगे जब गुरू गुरू चल रहा बढ़िया लें गुरू सनी में थोज दिखेत आएंगे लिए इतनी उचायों कि इतनी बुलंदियों में पहुंचेंगे कि वहां तो कोई भी जाता कोई इंसान नहीं पहुंच पाएगा दोस्तों कि इसी परकार हम लोग कुम्निली का विश्लिसंस करते हैं साथ में अब देखेशन लाइफ तो बहुत ज्यादा अच्छा है अब इसकी बैवाहिक जीवन को भी हम लोग एक बान अजर में देख लेते हैं बैवाहिक जीवन के लिए हमने एक वीडियो बनाया देशे बताया है उसका नच्छातर देखे एक छे दस बता रहे हैं लेकि दो साथे ग्यारा भींटी फिप्टी हो गया इनके सब्लोट देखेए एक छे दस हैं शाथ में फिप्टी फिप्टी लेकि ऑबर लाल देखिएगा तो सूरी में थ्वाहिक जीवन में थ्वासा नेगिटिव में केंगे हमारे यह उपर से ग्रह नच्चेत्र और सवलोट तिनों मिलके छे दिश्च एक छेदस बता रहे हैं जबकुर साधी कंबिनेसन से देकिकर में कुछ नहीं पता रहे हैं लेकिन नच्चेत्र में दो साथे ग्यारा और सब्लोड में साथे ग्यारा है पोजिस्टन जीदे हम लोग कल्कुलेशन करेंगे तो हमारे नो मैरेज या मैरेज के बार बैवाहिक जीवन खराब की ज्यादा चांचस रहेगी उसी परकारे देनों चेदरमां को देखते तो बहुत अच्छा गरह अच् सब्सक्राइब को देखते तो मंगल बहुत खराब है एक चेदर्स देखिए उपस लेक्षे तक आरा आपको मंगल वेवाहिक जीवन के लिए खराब लगता रहा है गुरू देखिए ग्यारा साथ ठीके बढ़ियां है तीनों मारा लेकिन साथ में छे-छे-छे-छे भी आर सब्सक्राइब करते हैं अब एक चेदर्स के साथ आठ वार आए जोड़ियां सोचिए कंडम कर देता लेकिन दो साते ग्यारा है पांच नो है तो मैनेज कर लेता है वाहिक जी मनखवा इसी बगर हम लोग कुंडली का विश लेसन करते हैं और इसी तरफ यह जाना चाहिए ह हमें आसा कि आपको बहुत अच्छी लगे कि दोस्तों वीडियों इस अच्छी लगे तो किर्पे हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें साथ लाइक और शेर अवस्त करें जै माता दी धन्यवाद दोस्तों